इस प्रेजंटेशन में बात करने जारे हैं रिंग मॉडिलेटर की रिंग मॉडिलेटर रिंग मॉडिलेटर इसका बहुत ही इजी डायग्रम में कोई ऐसा खास या हाड डायग्रम है नहीं अभी समझा देगा क्या टायग्रम में इसका यहां से हमारा एक मैस से सिगनल आता है इसमाइट ट्रांसफॉर्मर ओके यहां एक डायवड लगी है एंड यहां एक डाइवोड लगगा, ओके, अगेन यहां एक ट्रांस्फॉर्मर बनेगा, यह एक कैपैस्टर लगाओगा और यह DSVSC जनरेट करेगा, ओके, as DSVSC लिखे करेगा, अजन आउटपुट यह देगा, ठीके, अब यह D1 है, this is my D2, D3, D4 भी बनते हैं इसमें, वो ऐसे बनेगे, इनके opposite direction में, यह सेट को मुझ कर रहें, बाकी यह D3 और D4 इस सेट को करेंगे, this is your D4 and this is your D3, okay, यह हो गया तुमारा diagram, अब यहां तुमारी center tapping होती है, यह center tap है, क्योंकि CT भी आना चाहिए, तो वो CT भी तो आएगा, CT को भी तो अपने target आनी है, तो यह CT हो गया हमारा, ठीके, CT I know, सभी को पता है, AC cost रूपा या FCT, I hope so, कि अभी तक सभी को पता है, अब इसके cases है तो, दो तिन cases में हम सारी चीज़े देख लेगे, क्या वो case है, कैसे चल रहे है, उन सभी के में बात करते हैं, पहला case, जब मेरा CT positive होगा, तो, जब यह forward vice होगा, तो हमारा diagram क्या बनेगा, वो देखते हैं, forward vice, यह होगा, I hope सभी को camera में एच यह दिख रही होगी, कि यह दोनों diode को मैंने, forward vice कर दिया है, और यह मेरा, as dsbsc, as an output देगा, which is my empty, ओके, ठीक है, इसमें एक और चीह याद रखना, कि current जितना इदर से जाएगा, उतना इदर से जाएगा, तो current आपस में cancel भी करे जा रहे है, क्योंकि current are equivalent opposite, so they cancel each other, ठीक है, thus they are going to cancel the magnetic field, इसलिए इसकी magnetic field भी cancel हो जाएगी, ठीक है, so output mode is 0, output mode is my 0, अब second case में क्या ले रहा हूँ, जब मेरा ct क्या है, negative है, यह diagram बना ले न, second case, my ct is negative, मेरा ct इस बर क्या है, negative है, जब मेरा ct negative होगा, तब d3 और d4 क्यों होएंगे, forward बाइस हो जाएंगे, तो इस बार हमारा diagram कैसे बनेगा, कितनी चीज गलिए रहे है, यह हमारा बनेगा, sdsbsc, और इस बार हमारा minus of mti आएगा, यह बात याद रहा, इधर भी, अगर हम देखे, तो जो current है, वो इधर, इधर आ रहा होगा, and they are also equal, पहले वाले में इधर आ रहा था current, कट रहा था, इसमें आ रहे हैं इधर, पहले वाले में इधर से जा रहा था, इस बार आ रहा था है, आपस में equal and opposite है, इधर भी cancel होजेंगे, magnetic field नहीं produce होगी है, and output mode is my 0, यह मैं लिखवा दुम्हां मैं क्या बोल रहा है, इन लोग अगर लिखना जाते हैं तो, इन बोथ केसे, at T1 and T2, current are equal and opposite, therefore, they are going to cancel magnetic field, ठीक है जी, so output mode is 0, 10 carrier wave suppressed in both the cases, इसलिए carrier wave दोनों cases में suppressed हो जाएगा, अब हम अगर इसका diagram देखें कि swim में चलता है यह, वो देखते हैं, सबसे interesting चीज है जो अब मैं बनाने जा रहा है, इस से सबसे जाए चीज़े clear हो जाती है, ठीक है जी, मेरे पास एक वेव है, यह रही, this is my M of T, and another is my wave, which is my C of T, थोड़ा सा सभी बना लेते हैं, हम इसको और, ठीक है जी, this is my C of T, and last one is my DSVSC, DSVSC, जब D1 and D2 forward by IC, which is this condition, पहले मैं थोड़ा सा और clear करते हैं, एक चीज, ठीक है, जब यह forward by IC है, तो diagram हमारा सेम ऐसी बनेगा, M of T, answer आया थे M of T, जब D3 and D4 है, मतलब यह नीचे, reverse by IC होगे D1 and D2, नीचे आगे, तो इस case में हमारा minus of empty, अगर यह उपर है तो इधर क्या बनेगा, इधर यह हमारा नीचे बनेगा, ऐसी बनेगा, नहीं, उपर से नीचे जा रहा था, उपर से नीचे जाए गए, इसके बाद इधर same to same बनेगा, वो क्या है, यहां से बन रहा है कुछ, कुछ इस वे में, ठीक है जी, forward by IC है, यह reverse, ulta, ulta मतलब कुछ ऐसे, उपर से नीचे, और यहां से, same बन जाएगा शाएद, reverse by IC, forward by IC है, तो यहां से same ऐसे, अब इसको join कर दो, यह थोड़ा नीचे बनाने चाहिता है, इसकी height का बनाएंगी न, ठीक है, तो जहां यह forward by IC है, same का same, जहां नीचे है, तो इसका ulta, नीचे छप जाएगा, same, ulta, उपर आजेगा, ठीक है, तो यह as an output हो गया, ring module बेट रहाएगा, ठीक है, I hope इतना सभी को clear होगा, इसमें किसी को कोई परिशानी होगी, अगर किसी को कोई भी परिशानी है, कोई doubts है, तो comment section पर message कर सकता है, प्लस, अभी अभी facebook का page बनाएं, उसको जरूर follow करो, जिससे आपको regular updates मिलते रहें, अगर आपको कोई new videos बनानी तो उसके मैसेज भी कर सकते हो, so that's all for this presentation, अब नी प्रेजेंटेशन में हम बात करेंगे, synchronous detector या फिर coherent detector, तो नों को एक ही चीज़े असलियत में, तो उसकी बात करेंगे, so that's all for this presentation, thank you,